चाहें आपका YouTube का मायक होता है उस पर बोल का कुछ भी सर्च करते हैं वो वर्क नहीं कर रहा है या फिर आपका Play Store का मायक वर्क नहीं कर रहा है या फिर आपका Google का मायक वर्क नहीं कर रहा है इस वीडियो में आपको 100% उसका सॉलिशन कर देंगे बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजे अगर आप हमारे चैनल बन नई आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन करते है So, Let's Get Started जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था YouTube, Play Store या Google किसी का भी मायक वर्क नहीं कर रहा है इसका सॉलिशन के लिए हमें सैटिंग पर क्लिक करना होगा तो देखे यह सैटिंग है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इस तरह का इंटरवेस नज़र आएगा, ठीक है आपको application वाला option जुड़ना होगा जो apps लिखा रहता है, apps जिसमें applications होते है तो देखे, यह लिख रहा है apps, इसमें धेट सारे applications है ठीक है, इस apps मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जितनी भी applications होगे, मेरी mobile में वो आ गए है आपको उपर three dot का option दिखाई दे रहा होगा इस three dot पर आपको click करना होगा ठीक है, तो यहाँ पर नीचे सबसे last option आ रहा है reset app preferences, ठीक है, इस पर आपको click करना होगा जैसे ही मैं reset इस पर click करता हूँ तो यहाँ पर option आ जाएगा reset का इसे आपको reset वाली option पर click करना हुगा बस आप आपको back आजाना है ठीक है आप जैसे यूट्यूब, play store या google किसी का भी mic पर click करते हो तो वहाँ पर इस तरह का allow का option आजाएगा उसको आपको allow कर देना है ठीक है Thanks for watching this video अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को like करें, comments करें और हमारा YouTube चैनल जरू subscribe करें